बस के अकॉर्डिंग आपको लेवल पता है, उसके अकॉर्डिंग बस तैयारी करिए आप अच्छे से। चलिए आज की क्लास बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो टॉपिक होगा ये होगा इतिहास का, मंदिर से रिलेटेड होगा ये, एग्जाम में बहुत ही बार ये आता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे दिलवाड़ा का जैन मंदिर, कौन सा मंदिर है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर है। कहाँ पे है ये? माउंट आबू पर्वत पर है ये। और, और ये कहाँ पे है? ये माउंट आबू पर्वत राजस्थान में चालुक्य शासकों द्वारा बनाया गया था। वास्तुपाल व तेजपाल ने बनवाया था इसमें। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पे है? माउंट आबू पर्वत पर। माउंट आबू पर्वत कहाँ पे है? ये है राजस्थान में है। ये चालुक्य शासकों द्वारा बनवाया गया था। बहुत बार आता है एग्जाम में कि दिलवाड़ा का मंदिर किसने बनवाया, तो ये चालुक्य शासकों ने बनवाया था। और यहाँ पे देखिए ये आबू पर्वत कहाँ पे है? तो आबू पर्वत है राजस्थान में। एक आपने पर्वत और सुना होगा जो अरावली पर्वत है। अरावली पर्वत कहाँ पे है? वो भी राजस्थान में है। अरावली पर्वत है ना, सबसे प्राचीन पर्वत जो है। चलिए इसके बाद यहाँ पे खजुराहो का मंदिर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है, छतरपुर जिले में है ये। और ये जो है चंदेल शासकों द्वारा बनवाया गया था। किसके द्वारा? चंदेल शासकों द्वारा। दिलवाड़ा का मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था? चालुक्य। दिल है ना, दिल जीत लिया। कि कौन जीतता है दिल? जो चालू होता है। तो इस तरीके से आप लिंक कर लेना इसको। ये चंदेल शासकों द्वारा बनवाया गया था और ये किसको समर्पित है? ये है जैन धर्म से, है ना, जैन धर्म को समर्पित है ये। इसके बाद यहाँ पे कंदारिया महादेव मंदिर, ये खजुराहो चंदेल शासकों द्वारा ये जो है कौन था? यशोवर्मन, इनके द्वारा ये जो है बनवाया गया था। ये कहाँ पे है? कंदारिया, ये भी मध्य प्रदेश में है, है ना। इसके बाद यहाँ पे आगे वृंदावन चंद्रोदय मंदिर, ये विश्व का सबसे ऊंचा मंदिर होगा और ये लगभग 300 करोड़ की लागत से जो है ये बनाया जाएगा। एक ये जो संस्था है इस्कॉन, ये इसके द्वारा बनवाया जाएगा, इस्कॉन के द्वारा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आगे पागल बाबा मंदिर, ये कहाँ पे है? तो ये है वृंदावन में, पागल बाबा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कैलाश मंदिर, कैलाश मंदिर ये भी है, एक है ये एलोरा में और एक जो कैलाश मंदिर है एक है कांची में। एलोरा आपको पता है, अजंता एलोरा गुफा कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। तो दो मंदिर है जो सुपर टेट का एग्जाम था उसमें ये पूछा गया था कि कैलाश मंदिर एलोरा ये किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण प्रथम ने। किसने बनवाया? कृष्ण प्रथम ने। और ये जो है कांची वाला ये बनवाया था नरसिंह वर्मन द्वितीय द्वारा, नरसिंह वर्मन द्वितीय।
तो इसको याद रखना। देखिए यहाँ पे महेंद्र वर्मन है थर्ड, ये जो है बाद में काम कराए इन्होंने इसमें, लेकिन आपको याद यही रखना है कैलाश मंदिर एलोरा ये कृष्ण प्रथम द्वारा, जो कैलाश मंदिर है ये कांची में, कांची कहाँ पे है? तमिलनाडु में, ये बनवाया गया था नरसिंह वर्मन द्वितीय द्वारा। इसके बाद यहाँ पे बृहदेश्वर मंदिर ये कहाँ पे है? ये है तंजोर में। बृहदेश्वर मंदिर है तंजोर में, चोल शासक राजराज प्रथम द्वारा बनवाया गया, राजराज प्रथम द्वारा। बृहदेश्वर मंदिर तंजोर में चोल शासक राजराज द्वारा, राजराज प्रथम द्वारा। अगर लिंक ना हो तो ऐसे कर लेना, बृहदेश्वर र आ रहा है ना इसमें, तंजोर र आ रहा है इसमें, और र से ही यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है इसमें, तो ऐसे कर लेना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद यहाँ पे आगे अंगोरवाट मंदिर कंबोडिया, यशोधपुर है ना, यशोधपुर का मंदिर भी कहते हैं इसको, या अंगोरवाट मंदिर कहाँ पे है? ये कंबोडिया में है। ये सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा बनवाया गया था, सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा, और ये विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर भी है। और इसको देखिए उन्नीस में कंबोडिया ध्वज में भी इसको स्थान दिया गया। इसके बाद यहाँ पे आगे ब्रह्मा मंदिर राजस्थान में अजमेर में है ये। इसके बाद है यहाँ पे हुच्चीमल मंदिर, ये है विजयादित्य द्वारा बनवाया गया। इसके बाद यहाँ पे आगे जो है वैष्णो मंदिर, ये कहाँ पे है? वैष्णो देवी का मंदिर जम्मू कश्मीर में है ये। इसके बाद अमरनाथ मंदिर, अमरनाथ मंदिर भी जम्मू कश्मीर में है। इसके बाद यहाँ पे आगे ये जो है ना मीनाक्षी मंदिर, ये मदुरै में है, और ये जो है सोलहवीं शताब्दी में बनाया गया पांडव पांड्य शासकों द्वारा, मीनाक्षी मंदिर मदुरै में। आप बहुत बार पूछी भी जाती है, पांडवों की जो राजधानी थी, पांड्य इनकी जो राजधानी थी ये थी मदुरै। इसके बाद यहाँ पे आगे जो है यहाँ पे नटराज मंदिर, ये जो, जो है ना यहाँ पे देखिए चोल काल में ये बनवाया गया था, और ये जल्लीकट्टू त्योहार के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे मेला भी लगता है। और देखिए जल्लीकट्टू, आप मुझे कमेंट करके बताना जल्लीकट्टू किस राज्य का ये त्योहार है। देखिए एक तरीके से ना आपने सुना होगा जो बुल फाइटिंग स्पेन का जो राष्ट्रीय खेल है, इसी तरीके से यहाँ पे भी जो है खेला जाता है, बैल जो सांड होते हैं उसके साथ। और यहाँ पे जो है बैल की जो है इनकी मृत्यु हो जाती है सांड की, या इनसे कुछ जो है व्यक्तियों की मृत्यु हुई थी, इसी वजह से क्या हुआ, इस पे जल्लीकट्टू जो त्योहार था उस पे रोक लगा दी गई थी। इसके बाद यहाँ पे आगे एक अम्बेश्वर मंदिर ये कहाँ पे है? ये कांचीपुरम में है और ये साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद यहाँ पे आगे बैकुंठ पेरुमल मंदिर, ये नंदीवर्मन द्वितीय ने ये बनवाया था, ये कांचीपुरम में है। इसके बाद यहाँ पे आगे रामानाथ स्वामी मंदिर, ये तमिलनाडु में है और ये जो है लंका के राजा, श्रीलंका के राजा पराक्रम बाहु ने ये बनवाया था। इसके बाद यहाँ पे देखिए आगे श्रीपुरम गोल्डन मंदिर, इसके बाद यहाँ पे आगे मामल्लपुरम मंदिर, ये किसने बनवाया? ये बनवाया था पल्लव शासकों ने, मामल्लपुरम। इसके बाद यहाँ पे आगे सबरीमाला मंदिर, ये केरल पंपा में है और ये शैव और वैष्णव मंदिर है, शिव और विष्णु को ये समर्पित है सबरीमाला। ये केरल में है। इस पे विवाद भी था, देखिए महिला और लड़कियों पे इसमें जो है इसमें प्रवेश पे प्रतिबंध था और ये काफ़ी विवाद में भी रहा था उस समय। इसके बाद यहाँ पे आगे ये सोमनाथ मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। सोमनाथ मंदिर ये है गुजरात सौराष्ट्र में या बेरावल बंदरगाह के पास या प्रभा प्रभास पाटन में ये स्थित है। तो सोमनाथ का मंदिर ये याद रखना आपको गुजरात में है। इसका उल्लेख जो है ऋग्वेद में भी है और देखिए अलग-अलग इसकी हिस्ट्री है, लेकिन आपको केवल ये याद रखना है सोमनाथ का मंदिर गुजरात में है इसमें, और इसको महमूद गजनवी के द्वारा 1025 ईस्वी में लूटा गया था। उस समय वहाँ के जो राजा थे ये थे भीम प्रथम। कौन थे? भीम प्रथम थे। तो इसका देखिए वैसे हिस्ट्री काफ़ी है। पहले चंद्रदेव ने निर्माण करा, उसके बाद इसमें वल्लभी मैत्रक राजाओं ने करवाया है ना, इसमें प्रतिहार शासकों ने करवाया। तो इसको ज़्यादा नहीं इसमें देखना है, केवल ये देखना है सोमनाथ का मंदिर जो है नष्ट किया किसके द्वारा किया गया था, ये ये गजनवी के द्वारा 1025 में लूटा गया था। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है और जब ये मैंने एग्ज़ाम दिया था 17 में, उस समय भी पूछा गया था। इसको देखना, कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ पे है? ये है पुरी में। कोणार्क का सूर्य मंदिर पुरी उड़ीसा में है। ये नरसिंह देव वर्मन प्रथम ने ये बनवाया था कोणार्क का मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा में या पुरी में है। और देखिए इसके नाम से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। कोणार्क, कोणे होते हैं ना, एंगल है ना, उसमें इस तरीके से बनाया गया है, ऐसे एंगल से ये बनाया गया है ये कि जो उस-, उसमें जो प्रतिमा, उसमें जो मूर्ति रखी है उस पे सूर्य की किरणें जाती है अंदर जो रखा है उसमें, इस तरीके से बनाया गया है। इसको कहते हैं एंगल ऑफ सन भी कहते हैं इस मंदिर को, एंगल ऑफ सन। और ये जो है ये क्वेश्चन आया था 2017 में कि ब्लैक पगोडा किस मंदिर को कहा जाता है, ब्लैक पगोडा, तो ये कहा जाता है कोणार्क के सूर्य मंदिर को। और ब्लैक का मतलब क्या है यहाँ पे, ब्लैक पगोडा, तो यहाँ पे ब्लैक जो है ना, ये नाम क्यों पड़ा ब्लैक पगोडा, ये काला ग्रेनाइट प्रयोग हुआ इसमें, वैसे हुआ है बलुआ पत्थर भी हुआ है, लेकिन काला ग्रेनाइट प्रयोग हुआ है, इसीलिए इसको ब्लैक पगोडा कहते हैं या कोणार्क का सूर्य मंदिर कहते हैं इसको। और ये कोणार्क का सूर्य मंदिर किस लिए नाम पड़ा, क्योंकि इसके ऐसे एंगल से बनाया गया है, इसमें जो मूर्ति है उस पे सूर्य की किरणें जाती है। और वैसे देखिए इसके अलावा आप ये भी देख सकते हैं 12वीं सदी में बनाया गया है ये, 12 वर्ष में तैयार हुआ, 1200 शिल्पकार इसमें लगे और इसमें 12 पहिए प्रयोग हुए, इसमें रथ के आकार से बनाया गया, 7 रथ है इसमें, यानी कि जो रथ के आकार का है, और 7 घोड़े इसको खींच रहे हैं। कितने पहिए हैं उसमें, 12। तो 12 का बहुत बार इसमें प्रयोग हुआ है। 12वीं सदी, 12 वर्ष में तैयार, 1200 शिल्पकार और 12 पहिए। और उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज का इसको दर्जा दिया गया इसमें। और ये जो बंगाल की खाड़ी से यूरोपीय जहाज जाते थे उनको ये लुभाता था, तो ये काफ़ी विश्व में भी फेमस है ये। लेकिन एग्जाम की दृष्टि से केवल इतना ही इंपॉर्टेंट है कि कोणार्क का मंदिर कहाँ है, उड़ीसा में, पुरी में सूर्य मंदिर है। नरसिंह देववर्मन प्रथम ने बनवाया है। एंगल ऑफ सन कहते हैं इसको, ब्लैक पगोडा कहते हैं इसको, क्योंकि काला ग्रेनाइट इसमें प्रयोग हुआ है। केवल इतना एग्जाम में आपका आना है इसमें। देखिए सूर्य की किरणें दिन भर विभिन्न कोणों से मंदिर गर्भ में रखी सूर्य की प्रतिमा को स्पर्श करता है। किसको समर्पित है ये? सूर्य को समर्पित है। इसके बाद यहाँ पे आगे जगन्नाथ मंदिर ये कहाँ पे है? ये है पुरी। पुरी कहाँ पे है? उड़ीसा में है। जगन्नाथ मंदिर पुरी उड़ीसा में है। इसके बाद यहाँ पे आगे लिंगराज मंदिर ये है भुवनेश्वर उड़ीसा, ये भी उड़ीसा में है। तो दो तीन आपके ये वहाँ के जो मंदिर हो गए, कोणार्क का सूर्य मंदिर, जगन्नाथ पुरी का मंदिर और लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर, ये सभी उड़ीसा के हैं।
इसके बाद यहाँ पे आगे देख लेना है इसको भी, अगर आप लिखना चाहते हैं तो अपने नोट्स में। ये है आगे तेली मंदिर, मिहिर भोज द्वारा ये ग्वालियर में बनवाया गया था। तेली मंदिर है ना, तेल, तेल यानी कि भोजन आप बनाते हैं तो उसमें जो क्या प्रयोग करते हैं भोजन में, तेल प्रयोग करते हैं, ऐसे कर लेना इसको। इसके बाद यहाँ पे आगे सास बहू मंदिर, ये ग्वालियर में है। कहाँ पे है? सास बहू ग्वालियर में। इसके बाद यहाँ पे आगे विरूपाक्ष मंदिर, ये हम्पी कर्नाटक में है और लोक महादेवी द्वारा ये बनवाया गया था, विरूपाक्ष हम्पी, है ना। अक्षरधाम मंदिर है नई दिल्ली में, सिद्धि विनायक महाबलेश्वर मंदिर है महाराष्ट्र में। तो आपके जितने मंदिर थे ना, इनसे बाहर एक भी आपका एग्जाम में नहीं आएगा। इसके बाद हम करेंगे मानव शरीर से संबंधित क्वेश्चन आपके। तो उससे पहले देखिए, स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे कुछ रोग है जो आपके एग्जाम में आते हैं, इनको कर लेते हैं पहले। कोबाल्ट 60 का प्रयोग होता है कैंसर, कैंसर में कोबाल्ट 60 का प्रयोग कैंसर में होता है। आर्सेनिक 74 का प्रयोग होता है ट्यूमर की पहचान करने में, ट्यूमर की पहचान करने में। तो यहाँ पे आप आर्सेनिक लिखोगे ना, ऐसे देखिए आर से निक आप लिखोगे तो आर्सेनिक ना लिख के आर्सेनिट लिख देना, आर्सेनिट। ऐसे आप पहचान लोगे एकदम ट्यूमर में होता है इसका प्रयोग, है ना, आर्सेनिट ट्यूमर में। इसके बाद यहाँ पे आगे आयोडीन 131 का प्रयोग, थायराइड ग्रंथि सक्रियता, इनसे जो रोग होता है ना आयोडीन की कमी से, थायराइड रोग और घेंगा रोग और गलघोटू रोग, ये एक ही होते हैं सारे। इसके बाद यहाँ पे आगे फास्फोरस 32 का प्रयोग होता है रक्त कैंसर में, है ना, रक्त कैंसर, ब्लड कैंसर जो होता है उसमें उपचार में किया जाता है, इसको कहते हैं ल्यूकेमिया। इसमें डब्ल्यू बी सी की मात्रा में वृद्धि हो जाती है, डब्ल्यू बी सी यानी कि वाइट ब्लड सेल, या कह सकते हैं आप इसको श्वेत रक्त कणिकाएं। एक होता है R B C red blood cell यानी कि लाल रुधिर कणिकाएं। इसके बाद यहाँ पे आगे सोडियम का प्रयोग या सोडियम 24 का प्रयोग रक्त प्रवाह की गति मापने में किया जाता है, और ये तो हर बार एग्जाम में आता है। कैडमियम की कमी से इटाई इटाई इताई इताई भी आता है, इसको इटाई इटाई भी कहते हैं। अगर किसी में लिखने में मिस्टेक हुई तो उसको इग्नोर करना, आप लिख लेना उसको सही, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे पोटेशियम, तो पोटेशियम जो पाया जाता है ये सेब में पाया जाता है। पोटेशियम जो है हार्ट अटैक में दिया जाता है, जो रोगी होता है ना हार्ट अटैक का, जिसको जो हार्ट अटैक के रोगी होते हैं या आता, देखिए जैसे आप कह सकते हैं उसको, जो हार्ट अटैक का मरीज़ होता है उसको ज़्यादा मात्रा में दिया जाता है सेब, क्योंकि इसमें होता है पोटेशियम, है ना। इसके बाद यहाँ पे ये औषधि बीटा ब्लॉकर औषधि भी संबंधित है इसमें, और इसका जो पहला घंटा होता है इसका हार्ट अटैक का, उसको कहते हैं गोल्डन आवर, है ना। और आपसे अगर पूछा जाए कि पोटेशियम किस किस चीज़ में पाया जाता है, तो ये सबसे पहले आपका सेब में, मांस, दूध, फल, अनाज, सब्जी, इनमें भी पाया जाता है पोटेशियम। लिख लेना, इंपॉर्टेंट है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पे आगे डीपीटी का तृतीयक प्रति एंटीजन, तो ये किस बीमारी के लिए होता है? ये होता है डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटिनस में ये दिया जाता है। डीपीटी का टीका या तृतीयक प्रति एंटीजन आपसे पूछ लिया जाएगा, यहाँ पे डिप्टी भी जो है नहीं दिया जाएगा कि तृतीयक प्रति एंटीजन क्या है, किस बीमारी में दिया जाता है, तो आपको देखना है डीपीटी यानी कि डिप्थीरिया, और यहाँ पे हो जाएगा ये आपका टिटिनस, और ये होगा आपका काली खांसी। ये भी एग्जाम में बहुत आता है। ब्लू बेबी सिंड्रोम, ये रोग किसकी कमी से होता है? ये होता है नाइट्रेट की कमी के कारण। ब्लू बेबी सिंड्रोम, देखिए मैं यहाँ पे आपको चित्र नहीं दिखा पाया, लेकिन इसमें क्या होता है, जो बेबी का रंग जो होता है उसमें नीला हो जाता है बेबी, जो बच्चा होता है। इसके बाद यहाँ पे आगे हीमोफीलिया, हीमोफीलिया कैसा रोग है? एक अनुवांशिक रोग है, ये लिंग संलग्न रोग है, स्त्री करती है और जो ये प्रकट जो होता है पुरुषों में होता है। इसमें हीमोफीलिया रोग जिसको होता है तो चोट लग जाने पर रक्त का स्कंदन नहीं होता, यानी कि रक्त नहीं रुक पाता। हीमोफीलिया में जो रोगी होता है उसका रक्त नहीं रुकता अगर चोट लग जाती है तो, इस कारण से क्या होता है, मृत्यु हो जा, हो सक, हो जाती है उसकी, रोगी की। इसके बाद यहाँ पे आगे पोलियो रोग, ये दूषित भोजन जल द्वारा शरीर में पहुंचकर तंत्रिका तंत्र को नष्ट कर देता है। तो ये जो है पोलियो, ये दूषित भोजन से भी होता है, है ना। इसके बाद यहाँ पे आगे ये जो पोलियो का टीका था ये साल्क ने तैयार किया था। इसके बाद यहाँ पे अल्जाइमर रोग, ये किससे संबंधित है? ये है मस्तिष्क से संबंधित। इसके बाद यहाँ पे आगे पीलिया, ये किस कारण होता है? ये होता है हेपेटाइटिस हेपेटाइटिस बी की कमी के कारण ये होता है। इसमें जो है ना यहाँ पे रक्त या लीवर, इसके कारण जो है लीवर में सूजन या जलन पैदा होती है। और जो रोगी होता है ना पीलिए का, उसका जो है ना ये कह सकते हैं कि रक्त इसका यकृत या लीवर जो है काम करना बंद कर देता है पीलिए में। इसके बाद यहाँ पे टाइफाइड जो रोग होता है ये संबंधित होता है आंत से। किससे संबंधित होता है? आंत से। इसके बाद यहाँ पे मोतियाबिंद या इसको कहते हैं अबिंदुकता, इसमें आंख का लेंस अपारदर्शी हो जाता है इसमें, और इसमें जो है ना दाएं बाएं की वस्तुएं नहीं देख पाता या बाएं दाएं का नहीं देख पाता इसमें व्यक्ति। इसके लिए निवारण के लिए बेलनाकार लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद निमोनिया किससे संबंधित है? फेफड़ों से संबंधित है। क्या प्रभावित होता है इसमें? फेफड़े निमोनिया में, है ना। इसमें एलर्जी, अस्थमा। इसके बाद जो टीबी रोग है ये, ये फैलता है वायु द्वारा इसमें, और इसमें बीसीजी का टीका लगाया जाता है, या इसको कहते हैं टीबी को यक्ष्मा रोग भी कहते हैं, यक्ष्मा, है ना। ये जन्म के तुरंत बाद या 12 माह से पहले ये लगाया जाता है बीसीजी का टीका। इसके बाद हैजा किसके द्वारा फैलता है? ये पानी द्वारा या जल द्वारा, है ना, या मक्खी के द्वारा भी फैलता है हैजा या कोलेरा इसको कहते हैं। ये सिफिलिस रोग है, ये संपर्क, ये सेक्सुअल एक कह सकते हैं इसको। सिफिलिस कैसे फैलता है? संपर्क से। इसके बाद यहाँ पे आगे टिटिनस रोग, ये घाव या चोट द्वारा। इसके बाद यहाँ पे आगे एथलीट फुट, ये फफूंद द्वारा फैलता है, जो ये उंगलियों के बीच, पैर और हाथ की जो उंगलियां होती है उसके बीच में जो खाल है वो मुलायम हो जाती है, गल जाती है, एथलीट फुट कहते हैं उसको। इसके बाद ये बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। मिनी माता रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो ये किसकी वजह से होता है, सॉरी किसकी वजह से होता है? तो ये होता है पारे के कारण। अगर आपसे पूछा जाए कि मिनी माता रोग या मिनी माता खाड़ी कहाँ पे है, तो ये जापान में है मिनी माता खाड़ी, और वहीं से ये स्टार्ट हुआ था ये रोग, मिनी माता रोग। पारे के कारण प्रारंभ में जापान की मिनी माता खाड़ी में पारे संबंधित मछलियाँ खाने से हुई थी। पारा उसमें बहा दिया गया था समुद्र में, जो मिनी माता खाड़ी है उसमें जो मछलियाँ थी उन्होंने ऑब्वियसली क्या होगा, वहाँ पे जो पूरा बहा दिया जाएगा तो मछली पानी में है तो वो खाएगी पिएगी, वो क्या होगी, मर जाएगी। तो वे जो मछलियाँ थी प्रदूषित, वे बाजारों में जैसे गई, उन मनुष्य ने उनको खाया, तो वहाँ से ये स्टार्ट हुआ था। इसमें जो अंग प्रभावित होते हैं, होठ जीभ काम करना बंद कर देते हैं, बहरापन, धुंधलापन, मानसिक असंतुलन इसमें बिगड़ जाता है। तो मिनी माता रोग किसके कारण होता है? पारे के कारण। और जापान की ये मिनीमाता खाड़ी से रोग ये स्टार्ट हुआ था।
इसके बाद यहाँ पे हम मानव शरीर से संबंधित क्वेश्चन करेंगे और इसको ध्यान से देखना है, सीधा सीधा आपके एग्जाम में यही से क्वेश्चन आएंगे। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। कैसा है? तरल संयोजी ऊतक है। रक्त क्या है? एक ऊतक है ये। रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होने वाला गाढ़ा चिपचिपा लाल रंग का द्रव्य एक जीवित ऊतक है। कैसा ऊतक है ये? जीवित ऊतक है। रक्त का पीएच मान जो होता है ये होता है सात पॉइंट चार, यानी कि क्षारीय प्रकृति का होता है। अब क्षारीय प्रकृति का यहाँ पे आपको कैसे पता मालूम होगा या कैसे पता चलेगा इसका? भाई एक होता है पीएच मान, देखिए सात है, एक क्या होगा, यहाँ पे आप लिख सकते हैं प्लस यानी कि अधिक हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा कम। तो यहाँ पे जो लिमिट है ना ये है अम्ल की, और यहाँ पे जो सात होता है ना उसको कहते हैं उदासीन। उदासीन, ये उदासीन और ये हो गया आपका क्षारीय क्षारीय है ना, ठीक है। तो जिसका पीएच मान होगा सात वो होगा उदासीन, जैसे जल है उदासीन है। जिसका पीएच मान सात से कम होगा वो आएगा अम्लीय प्रकृति का होगा। कैसा होगा? अम्लीय प्रकृति का। जिसका पीएच मान सात से अधिक होगा वो क्षारीय प्रकृति का होगा। तो सीधा सीधा यहाँ पे हो जाएगा ये सात पॉइंट चार, ये क्या होगा? क्षारीय प्रकृति का होगा। इसके बाद यहाँ पे मनुष्य का रक्तचाप या ब्लड प्रेशर ये अधिकतम 120 और न्यूनतम 80 है ना, तो 120 बटे अस्सी ये ये मनुष्य का रक्तचाप है। अधिकतम लिमिट कितनी होगी? 120 और न्यूनतम यहाँ पे 80 पे सही माना जाएगा ये मिलीलीटर में। अगर किसी क्वेश्चन में आपको मिस्टेक लगती है तो आप कमेंट कर देना, मैं उसको सही कर लूँगा, या जैसे ये नोट्स होगा उसमें। और ये जो पीडीएफ होगा ना टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, वहाँ से ले लेना। लेकिन जब तक आप इसका प्रिंट आउट नहीं निकालोगे या आप इसको लिखोगे नहीं तब तक इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे रक्त का कार्य है। रक्त क्या है? सारे शरीर में O2 oxygen पहुंचाता है। इसके बाद अगर ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो क्या होगा? सांस की गति बढ़ जाएगी और CO2 के कारण, जैसे अगर ऑक्सीजन की आपके शरीर में कमी हो जाती है तो क्या होती है, जैसे आप पढ़ रहे हैं, बंद कमरे में पढ़ रहे हैं, या आप ट्यूशन में गए तो वहाँ पे 20-30 बच्चे हो गए, तो वहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। सारे के सारे क्या हो गए वहाँ पे, कार्बन डाइऑक्साइड, सांस छोड़ेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी। इसी वजह से आपको उबाई, उबासी या जुबाई आती है। जुबाई किस वजह से आएगी? जब आपके ऑक्स उसमें ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, आप फिर बहुत ज़ोर से एक सांस लेंगे तो उसमें ऑक्सीजन की पूर्ति होती है इसके द्वारा।
ठीक है, तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आप ऐसी जगह पढ़ रहे हैं जहाँ पे ऑक्सीजन की कमी है, ट्यूशन में जाते हैं, तो आप क्या करना, पानी पी लेना, उसमें आप बोतल रखना, तो क्या होगा, क्योंकि जब जल या आप ये पानी पियोगे तो उसमें क्या होती है, ऑक्सीजन होती है। उसके बाद एक बहुत अच्छा फ्रेशनेस आप महसूस करते हैं कि फ्रेश हो गए बिल्कुल, है ना। फिर आप पढ़ने के लिए बैठ जाना। जैसे आप घर पे ही पढ़ते होगे तो आपको मान लीजिए नींद आ रही है तो आप पानी पी लेना, आपको, अ, जुबाई आ रही है पानी पी लेना, तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी और आपको नींद भी नहीं आएगी उसमें। ठीक है, CO2 के कारण ऑक्सीजन वहन की क्षमता प्रभावित होती है। CO2 की मात्रा अगर आपके ब-, ब्लड में बढ़ जाती है तो आपको क्या आएगा, आलकस आ जाएगा, जुबाई आएगी, यानी कि आपके ब्लड में CO2 की मात्रा बढ़ गई, यानी कि ऑक्सीजन की मात्रा आपके शरीर में घट गई। फिर आप क्या करते हैं, बहुत ज़ोर से सांस लेते हैं, मुंह जैसे बातें हैं ना, तो बहुत सारी ऑक्सीजन खींच लेते हैं तुरंत, एकदम फिर सही हो जाता है वो। रक्त क्या है, सयान है, और ये सयानता किस कारण है, प्रोटीन के कारण रक्त में। इसके बाद हमारे शरीर का जो रक्त दबाव है वो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। रक्त में धातु भी पाई जाती है, कौन सी, आयरन या लोहा। रक्त का शुद्धिकरण ये कौन करता है, किडनी। और एक इसमें रक्त शुद्ध करते हैं, बीमारी होती है जैसे ब्लड पूरा बदला जाता है उसमें, तो इसमें इसको कहते हैं डायलिसिस, है ना। इसके का, इसके बाद यहाँ पे आगे रक्त नहीं जमता, ये किसके कारण नहीं जमता, तो ये ब्लड में हिपेरिन की कमी के कारण रक्त जो है नहीं जमता, हिपेरिन की कमी के कारण। इसके बाद रक्त के प्रकार या रक्त की खोज किसने की, तो ये की कार्ल लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर ने। और रक्त के चार प्रकार बताए, ए, बी, ए बी और ओ। ए बी को कहते हैं सर्वग्राही और ओ को कहते हैं सर्वदाता या यूनिवर्सल डोनर। ओ सभी को दे सकता है, ये बहुत बार आपके एग्जाम में आया भी है इसमें। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में देख लेना आप, इसके आरबीसी और डब्ल्यूबीसी के बारे में। RBC, WBC, red blood cell, ये क्या हो जाएगा, वाइट ब्लड सेल या कह सकते हैं आप लाल रक्त कणिकाएं, ये क्या हो जाएगी, श्वेत रक्त कणिकाएं। इनका जीवन काल होता है 20 से 120 दिन, और इनका जो होता है ये होता है 3 से 4 दिन का समय। और हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है रक्त। और ये कहाँ पे बनती है? ये बनती है अस्थि मज्जा में। कहाँ पे बनती है आरबीसी? अस्थि मज्जा में। और इसका जो कब्रिस्तान कहते हैं या ये खत्म होती है आरबीसी, ये प्लीहा तिल्ली में होती है। और ये मलेरिया के कारण जो है ये प्लीहा जो है ये प्रभावित होती है। इसके बाद यहाँ पे आगे डब्ल्यूबीसी का कार्य क्या है? व्हाइट ब्लड सेल या श्वेत रक्त कणिकाएं, इसका जो कार्य है प्रतिरोधक क्षमता बनाए रखता है ये, या इम्यूनिटी पावर है ना। और कणिका की अधिक मात्रा को क्या कहते हैं? ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर। ये कई बार पूछा जा चुका है पीसीएस में भी, है ना। तो आपका ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पे आगे, वयस्क मानव में हड्डी 206, पसलियों के कितने हो गए? 12 जोड़े। शरीर में जल कितना होता है? पैंसठ परसेंट। और शरीर का जो अधिकतम भार है वो इसी से बना होता है, क्योंकि पैंसठ परसेंट जल है तो बहुत ज़्यादा वेट आपका जल की वजह से होता है। और जो बहुत ज़्यादा मोटे व्यक्ति होते हैं उनमें जल की मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है। इसके बाद यहाँ पे सबसे छोटी हड्डी कहाँ पे होती है? कान में होती है। इसको कहते हैं स्टेपीज, स्टेपीज कहते हैं। और सबसे बड़ी या भारी हड्डी या ठोस हड्डी ये फीमर जांग वाली हड्डी है और ये ठोस होती है। सबसे बड़ी जांग वाली हड्डी फीमर, भारी हड्डी भी यही है। सबसे छोटी ये है कान की हड्डी स्टेपीज। और अगर आपसे कान में पूछा जाए तो तीन हड्डी, तीन हड्डी होती है स्टेमेलिन, है ना, वो देख लेना आप, उसमें स्टेपीज होगी यहाँ पे सबसे छोटी। इसके बाद यहाँ पे आगे, एक दिन में मानव जो मूत्र करता है लगभग वो करता है डेढ़ लीटर, कितना? डेढ़ लीटर। और इसमें भी पिचानवे परसेंट जल होता है। और मानव मूत्र का जो पीएच मान होता है छः होता है। अब आप समझ गए होंगे ये अम्लीय प्रकृति का है या ये उदासीन है क्षारीय प्रकृति का है। तो ये सात से कम है तो ये अम्लीय प्रकृति का होगा सीधा सीधा। और यूरोक्रोम के कारण जो है यूरोक्रोम हीमोग्लोबिन के ये विखंडन से बनता है। और देखिए इसमें ये जो पीला होता है ना, ये ये यूरोक्रोम के या यूरिया के कारण ही होता। देखिए जैसे मूत्रालय होते हैं या वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या होता है, एक गंध आती है। कौन सी गंध आती है वो? वो आती है अमोनिया की, यानी कि एन एच थ्री अमोनिया के कारण वहाँ पे गंध आती है। इसके बाद यहाँ पे आगे सबसे मा-, मजबूत मांसपेशी कौन सी है? तो सबसे जो मजबूत मांसपेशी है शरीर की, ये है जबड़े की हड्डी। कौन सी है? जबड़े की हड्डी। अखरोट तक आप फोड़ देते हैं उसको। या इसके बाद यहाँ पे सबसे दृढ़ भाग कौन सा होता है? दंत वल्क होता है, जो दांतों को चमकीला बनाए रखता है। इसमें कैल्शियम फास्फेट होता है। क्या होता है? Calcium phosphate. और जिसमें कैल्शियम की मात्रा कम हो जाएगी तो क्या होगा, उसके दांत घसने लगेंगे या दांत कमजोर हो जाएंगे। देखिए, और एक विटामिन सी होता है, जो इसका ज़्यादा प्रयोग करते हैं दांत बहुत मजबूत हो जाते हैं विटामिन सी की वजह से भी। इसके बाद यहाँ पे आगे जीवन, जीवन काल में कितने बार, दो बार दांत विकसित होते हैं, ऐसे कितने दांत हैं? तो ऐसे बीस दांत हैं जो दोबारा जमते हैं, दो बार विकसित होते हैं बीस दांत, है ना। और दांतों के प्रकार कृंतक, रदनक, चर्वणक और अग्रचर्वणक। कृंतक का जो कार्य है यह है काटना और कुतरना। बाकी का भी आप इनका देख लेना इसमें क्या काम है इसमें। इसके बाद हृदय में कितने कक्ष या चैम्बर होते हैं? तो चार होते हैं, दो अलिंद और दो निलय। और आप मुझे कमेंट करके बताना मेंढक में कितने होते हैं। मेंढक बिल्कुल सही सही बताना, हम मेंढक में कितने होते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। मेंढक में कितने चैम्बर होते हैं? आशा करूंगा कि आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए क्लास के बाद। इसके बाद यहाँ पे आगे हृदय कब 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 आराम करता है? तो ये दो धड़कनों के बीच आराम करता है। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन छूट गया। हृदय धड़कता है बहत्तर बार एक मिनट में और एक दिन में लगभग एक लाख बार। ये पूछा गया था, एक एग्जाम था उसमें ये पूछा था कि कितनी बार धड़कता है, तो आप, आपको एक मिनट का पता है और आप कैलकुलेशन करोगे चौबीस घंटे फिर इतना सेकंड इतना घंटे, तो फिर आपसे क्या होगा, ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो आप याद रखना सीधा सीधा, एक दिन में लगभग एक लाख बार ये धड़कता है।
इसके बाद हार्ट अटैक के लक्षण या हृदयघात के, जी में चलाना, तेज पसीना आना, सीने में तेज दर्द होना। इसके बाद यहाँ पे आगे मानव की कलाई नाड़ी या नब्ज स्पंदन करती है, ये हृदय के बराबर। इसी वजह से क्या होता है, आपके हृदय की धड़कन जो होती है ना, कितनी बार धड़कता है, बहत्तर बार। इसी वजह से जो डॉक्टर होते हैं आपकी नब्ज पकड़ के ही आपका जो है बता देते हैं कि आपको बुखार है या नहीं। या आप देखा भी होगा बहुत सारे ऐसे होते हैं कि आपके कुछ रोग है वो नब्ज पकड़ के बताते हैं। तो आपकी जो धड़कन है ना इसमें नब्ज की, उससे बहुत कुछ मालूम होता है। इसके बाद यहाँ पे आगे हृदय स्पंदन एक विद्युत तरंग द्वारा उत्पन्न होती है हृदय में। इसके बाद यहाँ पे आगे नाखून काटते समय दर्द नहीं होता। क्यों दर्द नहीं होता भाई? ये तो मर्द है, इसी वजह से दर्द नहीं होता। सीधा सीधा ये याद रखना। नाखून बाह्य कंकाल का हिस्सा है जो अल्फा किरेटिन से बने हैं। अल्फा किरेटिन, किरेटिन से बने हैं। किरेटिन से आपके बाल है, भैंसों यानी कि पशुओं के खुर है और आपके नाखून है। ये सब काटे जाने पर दर्द नहीं होता क्योंकि यह मृत कोशिकाओं द्वारा निर्मित होते हैं, इसमें रक्त का संचरण नहीं होता, इसी वजह से जो है दर्द नहीं होता काटते समय। करंट अफेयर का भी मैं आपके लिए जल्दी से वीडियो लाऊंगा, और आप बुक से ना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो बुक से, क्योंकि आप अगर पाँच या छः घंटे दोगे ना अपने खुद को, तो आप एक दिन में दस या पंद्रह टॉपिक भी आप क्लियर कर सकते हैं। उसको नोट्स कर लेना, आप अपने प्लान पेज पे करना उसको, और फिर उसी का रिवीजन करना बस। यहाँ पे आगे देखिए, साधारण मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस होती है। आपसे जोड़े पूछ ले जाएगा तो तेईस जोड़े हो गए। और इसमें कमी या वृद्धि होने पे क्या होता है? मंगोलिक जड़ता हो जाती है। और ये क्या होता है ना, ये बाद में नहीं होता कि जन्म हो गया उसके बाद ये गुणसूत्र घटेंगे बढ़ेंगे, नहीं, जन्म से पहले ये होता है। जब जन्म होता है उसी समय निर्धारण होता है इनका। देखिए अगर मान लीजिए किसी में पैंतालीस हो तो क्या होगा, पैंतालीस तैतालीस हो तो क्या होगा, वो एक तरीके से कह सकते हैं मंगोलिक जड़ता का शिकार होगा या वो पागल होगा। ज़्यादा हो जाएगा तब भी या कम हो जाएगा तब भी। तो कभी-कभी देखिए देखिए इंटर क्लास में एक टीचर थे केमिस्ट्री के, तो उस समय जब क्लास में शोर करते थे ना बच्चे, तो टीचर मतलब कॉमेडी करके ये बोलते थे कि अगर ज़्यादा शोर किया तो एक गुणसूत्र घटा दूंगा, तो इस तरीके से <laughs> मतलब क्लास में भी ऐसे टीचर बोलते थे। इसके बाद यहाँ पे आगे छिपकली में गुणसूत्र नहीं होते हैं और लिंग निर्धारण जो है ये पर्यावरण ताप से करते हैं। यहाँ पे गलत लिखा है, पर्यावरण है ना ये।
तो जहाँ यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो सकती है, जल्दी से जैसे बनाते हैं ना नोट्स जल्दी जल्दी, तो उसमें हो जाती है कभी कभी। इसके बाद यहाँ पे आगे यकृत को ही लीवर कहते हैं, और ये सबसे बड़ी ग्रंथि, ये तो यूपी टेट में भी पूछा गया था अब की बार। और पित्त का निर्माण यही होता है, पित्त का निर्माण यही होता है पित्ताशय में, याद रखना है। लीवर क्या है, यकृत क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है आपकी, और लीवर ठप तो व्यक्ति ठप, ये मानना आप बिल्कुल। इसके बाद यहाँ पे अवटु ग्रंथि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। देखो यहाँ पे याद रखना, ये सबसे बड़ी ग्रंथि, और ये कैसी है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आगे पिट्यूटरी ग्रंथि या पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि, याद रखना है, पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि, यह अंतःस्रावी ग्रंथियों को संचालित करती है, और इसका जो स्थान है कहाँ पे है, ये मस्तिष्क में है आपके। और ये पूरा कह सकते हैं इसको कि पूरा सिस्टम को ये चलाती है, इसी वजह से इसको क्या कहते हैं, मास्टर ग्रंथि। ये अंतःस्रावी ग्रंथियों को पूरा संचालित करती है। इसके बाद यहाँ पे आगे आयोडीन युक्त थायरोक्सिन हार्मोन क्या एक अमीनो अम्ल है। आयोडीन की कमी से क्या होता है, गलगंड रोग, गलघोटू रोग होता है। और इसका जो स्राव होता है ना, ये होता है गले की थायराइड ग्रंथि से। इसके बाद यहाँ पे कुछ हार्मोन है ये, यहाँ पे देखो स्त्री हार्मोन एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोन है ना। इसके बाद है यहाँ पे पुरुष हार्मोन है एड्रेलिन, टेस्टोस्टेरॉन, एडे एडेस्टोनोडिन है ना। इसमें तो आप याद रखना है, स्त्री के याद कर लो आप, एस्ट्रोप्रोस्ट्रो है ना, एस्ट्रोप्रोस्ट्रो याद हो जाएगा, जो बाकी आएगा वो पुरुष का हार्मोन हो जाएगा। और इसमें भी ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है, एड्रेलिन, ड्रोलिन है ना, इसका जो नाम है ना ये क्या है, लड़ो और उड़ो हार्मोन। इसमें जैसे कोई लड़का है एकदम आवेश में आ जाता है, एकदम गुस्से में आ जाता है, इसका मतलब क्या है, उसमें एड्रेलिन की मात्रा बहुत ज़्यादा है। जिसमें कम होगी वो शांत प्रवृत्ति का होगा, या कभी-कभी क्या होता है इसमें ये घटिया बढ़ भी जाता है स्थिति को, सिचुएशन को देख के। जैसे लड़ाई का माहौल है तो तुरंत क्या होगा, ये बढ़ जाएगा। और जैसे कोई आप नर्वस हो गए या कोई दुखी हो गया तो उसमें क्या होगा, एड्रेलिन कम हो जाएगा। यह क्रोध आना या हृदय गति का बढ़ जाना, ये सब इसी पे डिपेंड करता है, एड्रेलिन पे। इसके बाद यहाँ पे आगे ऑक्सीटोक्सी हार्मोन, ये दूध निकालने का इंजेक्शन भी है। ऑक्सीटोक्सी हार्मोन जो होता है ना, पशुओं को लगाया जाता है उसमें, तो इस पे बैन भी हुआ था ये, लेकिन उसके बाद ये फिर से चालू कर देगा। और ये देखिए चुम्बन से भी स्राव होता है, देखा होगा आपने पशुओं में से गाय का जो बच्चा है वो बराबर में लगता है, वो उसको चाटती है, तो फिर क्या होता है, दूध का जो स्राव होता है ना ग्रंथियों से, वो होता है। ये सब फीमेल में भी होता है, सभी में होता है ये। इसके बाद यहाँ पे आगे फेरोमोन हार्मोन, ये क्या है, साथी को आकर्षित करने वाली गंध निकालता है। कौन सा हार्मोन है? Pheromone hormone. ये जैसे जुगनू तो आपने देखा होगा, जुगनू, जुगनू पटबीजना जिसको बोलते हैं, रात के समय वो लाइट होती है ना, लाइट, लाइट जलती है उसमें, उसको कहते हैं जुगनू। तो वे बहुत सारे कुछ कीट पतंगे होते हैं, वे निकालते हैं इसको। जैसे चींटी है, चींटी भी एक हार्मोन निकालती है, इसी वजह से क्या होता है, जो अगली वाली होती है, पीछे आने वाली, वो उसका जो है ना, उसकी गंध होती है, उसको सूंघ के ही आगे चलती है पूरा ग्रुप में। तो फेरोमोन याद रखना इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे इंसुलिन हार्मोन, इसका जो स्राव होता है ये अग्नाशय की मिश्रित ग्रंथि से। कार्य क्या है, शुगर को कम करना। कमी से कौन सा रोग होता है इसका, इंसुलिन की कमी से ये होता है शुगर या मधुमेह, मीठा रोग है ना। इसमें रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा हो जाती है कम। और खोज किसने की थी इसकी, बेंटिक ने की थी। और ये इंसुलिन हार्मोन कैसे प्राप्त किया जा सकता है, डहेलिया की जड़ से। और इसमें उपस्थित धातु कौन सी होती है, जिंक होता है, जेड एन। आपने देखा होगा जेड एन का तो वैसे और भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है, जिंक है ना, गैल्वेनाइजिंग आपने देखा होगा, जो जस्ती होती है, संदूक बनाए जाते हैं, उस पर परत चढ़ती है। इसकी जिंक की जो परत चढ़ाने के बाद ये जर को नहीं पकड़ता, जर नहीं आता उस पर। इसके बाद यहाँ पे आगे आपसे पूछ लिए जाएंगे पादप हार्मोन्स कितने प्रकार के हैं, पांच प्रकार के हैं। कौन कौन से हैं, ए जी आसाए, ए से हो जाएगा एथिलीन, जी से जिब्रेलिन, आ से ऑक्सीन और सा से साइटोकाइनिन और ए से हो जाएगा एबिसिक अम्ल। ठीक है, तो पादप हार्मोन्स पैसे पांच हो जाएगा। और कौन कौन से, ए जी आसाए, आपको एग्जाम में याद आ जाएगा, ए जी आसाए। ठीक है, एथिलीन हो जाएगा, जिब्रेलिन, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन और ये हो जाएगा एबिसिक अम्ल। एथिलीन का प्रयोग प्राकृतिक फल पकाने में, ऑक्सिन ये जो है ना खरपतवार को नष्ट करता है, ऑक्सिन ये शायद शॉर्ट में लिखा है। खरपतवार क्या होता है, घास होता है जो अनावश्यक उसमें खेत में उगाता है, उसको दवाई डाल के समाप्त किया जाता है। इसके बाद यहाँ पे आगे पित्त का स्राव या निर्माण, ये यकृत द्वारा, और इसका जो संचय होता है पित्ताशय में होता है। और यकृत पंद्रह से बाईस सेंटीमीटर लंबा और लगभग डेढ़ के जी का ये होता है। कच्चे फल को पकाने में प्रयोग, एसिटिलीन भी होता है, एथिलीन भी होता है। एथिलीन जो है ये गैसीय अवस्था में पाए जाने वाला एक पादप हार्मोन भी है, एथिलीन। इसके बाद हाइपोथैलेमस, ये भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, प्यार, घृणा आदि का केंद्र बिंदु है। जो प्यार करते हैं या भूख लगती है, प्यास लगती है, ये या शरीर का जो टेम्परेचर है वो इसी पे या एक दूसरे से घृणा कर रहे हैं, उसी का ये केंद्र बिंदु है। ये कहाँ पे है? मस्तिष्क में है। ठीक है, हाइपोथैलेमस याद रखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये हाइपोथैलेमस से। इसके बाद ऑक्सीटोसिन हम पढ़ चुके हैं, गाय भैंस के थनों में दूध उतारने का इंजेक्शन भी है ये। इंसुलिन अग्नाशय लैंगरहैंस की दीपिका को की बीटा कोशिकाओं द्वारा ये उत्पन्न होता है। इसके बाद यहाँ पे नसबंदी महिला में और पुरुष में, जो महिला की नसबंदी होती है उसको कहते हैं वैक्सेटोमी और पुरुष की साइकेडेमी। इसके बाद प्रकाश संश्लेषण हम करते हैं यहाँ पे, तो इसमें ये याद रखना, ज़्यादा कुछ नहीं याद रखना इसमें, तो ये याद रखना प्रकाश संश्लेषण के लिए एक तो सूर्य का प्रकाश जरूरी हो, है ना, और क्या हो इसमें, और हरा पौधा हो, और इसके लिए आवश्यक है CO2 भी, और मृदा से शोषित जल द्वारा ये कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं ना इसमें। तो दो तीन चीज़ें इसके लिए आवश्यक है, हरा पौधा हो, सूर्य का प्रकाश हो, प्रकाश नहीं होगा तो प्रकाश संश्लेषण भी नहीं होगा, यानी कि ऑक्सीजन उत्पादित नहीं करेगा ये, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे पौधे क्या करते हैं, पौधे, पेड़ पौधे अपना भोजन क्या करते हैं, स्वयं बनाते हैं। किसके द्वारा? प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस के द्वारा ही बनाते हैं। इसके बाद यहाँ पे आगे पेड़ की पत्ती हरी होने का कारण क्लोरोफिल के कारण या क्लोरोप्लास्ट या पर्णहरिम के कारण ये होती है, इसमें मैग्नीशियम उपस्थित होता है। देखो वीडियो काफी लंबी हो चुकी है, है ना। देखिए आज का जो क्लास है ना, इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ आप खुद से भी बुक से भी तैयार किया करो। इसके बाद कब होता है प्रकाश संश्लेषण? दिन में होता है, रात में भाई नहीं होगा आपका, ठीक है। आपके ऑप्शन आ जाएंगे कि अगर बल्ब जला दिया जाए तो क्या उसमें हो जाएगा, तो नहीं होगा उसमें। इसके बाद प्र-, प्रभावकारी प्रकाश अधिक होगा लाल रंग में और सबसे कम यानी कि ना के बराबर जीरो होगा इसमें बैंगनी, है ना, ठीक है। और प्रकाश संश्लेषण प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। इससे क्या लाभ है प्रकाश संश्लेषण से? तो भाई ऑक्सीजन मिल रही है, पृथ्वी के कार्बन चक्र में CO2 की मात्रा बढ़ने नहीं देता है।
क्योंकि अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे तो क्या होगा, प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, और प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, और ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो CO2 की मात्रा बढ़ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आगे बस यहीं पे जल्दी से क्लास का यहाँ पे समाप्त करते हैं जल्दी से। इसके बाद कल आपको करंट अफेयर का और ओल्ड जीके का भी आपको क्लास मिलेगा। वृक्ष या पौधा आवश्यक तत्व कितने हैं, तो 16 है। पौधे की आयु ज्ञात कैसे करते हैं, इसके वार्षिक वलियों की संख्या के आधार पे या गोलों के आधार पे। तो इस तरीके से आपने पेड़ देखिए कटा होगा तो उसमें आपने ये देखे होंगे, इसके आधार पे करते हैं इसका आयु का निर्धारण। पौधे में एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। जाइलम होता है जल वहन के लिए और फ्लोएम होता है आहार वहन के लिए। जैसे जल वहन, जाइलम जल वहन के लिए, बाकी जो है वो आहार वहन के लिए होगा। हनी क्या है पौधे से, अगर रात में इसके नीचे सोते हैं तो क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। अगर दिन में तो दिन में तो ऑक्सीजन ही देता है, और कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जो 24 घंटे ऑक्सीजन ही देते हैं। आपको अगर मालूम है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये मैं पीडीएफ डाल दूंगा टेलीग्राम पे, इसका पीडीएफ आप जो है प्रिंट निकाल लेना इसका, या आप इसको लिख लेना। और मेहनत करनी है, अच्छे से मेहनत करोगे तो आपको रिजल्ट जो है पॉजिटिव ही मिलेगा। उन पे इतना ध्यान मत दिया करो कि जो बहुत ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चन है और आपसे नहीं होते, आप एकदम परेशान हो जाते हो कि मुझसे क्वेश्चन क्यों नहीं हुआ। भाई आप बुक्स पढ़ोगे तो होगा क्वेश्चन, पहले बुक्स पढ़िए उसके।